सो हे गाईज, वेलकम टो आवर चैनल, कॉलेज रिवीव, लेट दा कॉलेज चूज यू, तो आज मैं बात करूँगा, इंटरनेशनल इंस्टिूट ओफ इन्फोर्मेशन टेकनलोजी हैधरबाद के बारे में, तो आज जानेगे इसके बारे में सब कुछ, तो सबसे बात करे इनकी केंपस इस्टेबलिश्मेंट की, तो 1998 में इनका इस्टेबलिश्मेंट हुआ था, 66 एकर्सकन का केंपस है, जो की गची बोली रोट पर है, तो इनका केंपस एरिया थोड़ा छोटा है, क्योंकि इस्पोर्स फैसलिटीज के लिए पास में ही एक बहुत बढ़ा स्पो करते आ रहे हैं, बाकि आपको किर्केट, बॉली बॉल, सौकर से रिलेटेट सारे ग्राउंड बगेर अविलेबल होंगे, स्पोर्स फैसलिटीज काफी अच्छी हैं, जेम बगेर आपको अविलेबल होगा, सबसे मेन बात यार इनके वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरि में भी जाके खा सकते हो, बाकि इनके फैस्ट की बात करें तो फैलिसिटी इनका कल्जिरल फैस्ट होता है, जो कि 1000 प्लस इस्टुएंट करते हैं, काफी अच्छा होता है, लेकिन फिर भी ट्रपल लाइटी हैदरवाद को और ज्यादा अच्छा कर सकता है, फैस्ट के मामल इसकी कम आती है हर बार, 2017 में 75 थी, 18 में 38 थी और 2019 में 39 और 2020 में even 40 से एवव है, तो यह इतनी अच्छी रिसर्च उपरिटिटी इस इतनी अच्छी प्लेस्मेंट से फिर भी एनगर फ्रैंकिंग उतनी अच्छी नहीं आती है, उसका रीजन तो पता नहीं क्या है, मोड ओफ एडमिशन की बात करूँ, तो यहाँ पर जो 4-year के B.Tech courses है, उनके लिए आप J.E.Mains के basis पर आ सकते हो, बाकि एक 5-year के courses हैं, इनके dual degree के, तो उसके लिए आपको इनका खुद का exam होता है, उसको देना होगा, तो J.E.Mains के जो cut-off रेंक से काफी यादा हाई जाती है, आगे म मैं आपको वीडियो में बता दूँगा, तो जो इनका IIIT हैदरावत का 5-year का dual degree course है, तो उसका UGEE, यह exam होता है, undergraduate engineering entrance examination, 5 years B.Tech courses के लिए, इसमें आप 3 घंटे का आपका paper होता है, दो section होते हैं, SUPR, subject proficiency test and REAP, research aptitude test, section 1 में आपसे physics, chemistry, mathematics के question पूछे जाएंगे, section 2 में आपसे critical and creative thinking questions based on PCM पूछे जाएंगे, तो मतलब total आपको 3 hours का course होगा, यह competitiveness यहाँ पर भी बहुत जाद होती है, सारे question MCQs होगे, अगर courses offered की बात करें, तो B.Tech में 2 courses offered करता है, IIIT अदरावाद, computer science and electronics and communication engineering, B.Tech के dual degree programs के बात करें, 5 years वाले, तो उसमें यह 5 courses देते हैं, आप देख सकते in computational linguistics, CS and MS by research in computational natural sciences, तो आपको CSE, ECE, 5 years के courses पर भी मिल जाएगी, अब यह जो pass out rate है, 5 years program का, वो काफी कम है, मतलब students पहले ही drop कर लेते हैं, मतलब पहले ही वो नौकरी ले लेते हैं, जहीं मेंस का cut off rank की बात करूँ, तो यहाँ समझ सकते हो, कितनी ज़्यादा competition है, इतनी 2845 rank चाहिए है, अगर UGEE की cut off की बात करूँ, तो वो भी काफी ज़्यादा high है, क्योंकि है dual degree course भी इनका काफी ज़्यादा अच्छा है, BTEC, CSE की बात करूँ, तो 65 closing rank है, ECE and MS की बात करूँ, तो 211, CS in computational linguistics की बात करूँ, तो 164, 214 for computational natural sciences, and 216 for computational and human sciences, तो आप समझ सकते हो, क कितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, UGEE examination के लिए भी, पर यार काफी कम strengths देते हैं, मतलब आपको aware होना पड़ेगा, कि UGEE program भी होता है, उसके आप details इनकी website पर देख सकते हो, fee structure की बात करूँ, तो caution money 10,000 है, one time fees 10,000, tuition fee 1,50,000 per semester, तो यार इसको देखके आपको थोड लेक है, और बाकी ST strengths को भी fee admission मिलता है, तो आपको उसकी चिंता नहीं हो, loan facilities भी मिल सकती है, क्योंकि यार इतनी ज़्यादा fees है, पर जो आपकी placement लगती हो, वो worth it होती, क्योंकि आप देख सकते हो, 100% placement से हर program की, CSEC, चाए वो BTEC का हो, चाए 5 years courses का हो, सबकी 100% placements, यार 100% placement ह ही नहीं, जो इनका सबसे main बात हो है, median package, जो median package हो, या 22 lakhs के around है, जो की काफी ज़्यादा होता है, आप समझ सकते हो, मतलब, जो top की 4 या 5 IIT हैं, उनी के CS और ECE programs का median package लगव 20 lakh के above जाता है, तो आप समझ सकते हो, 8IT हैदराबाद के placements के data, अगर highest package की बात करूं, तो CS और E प्लेस्टेक packages हैं, कुछ इनके international packages भी लगते हैं, 5 years program की बात करूं, तो 15 lakhs for science and engineering, 10 lakhs for computational natural sciences, 32 lakhs in CSE and 30 lakhs in BTEK MS ECE, तो या placement data की तो आपको चिंता करनी नहीं है, 100% placement है, मतलब अगर एक बार college में घुश गए, तो आपको placements तो मिलेगी, मिलेगी, क्योंकि एक दम creamy layer लेते हैं उपर उपर के जो thousand students में से, average package की बात करूं, तो 26 lakhs for CSE, ECE के लिए 19 lakhs है, MS के लिए building science में 15 lakhs, CSE के लिए 18 lakhs and ECE के लिए 18 lakhs, तो placements की चिंता नहीं करनी है, overall college एकदम शानदार है, बस आपको जेए मेंस में मेहनत करके उतनी rank लानी है, जिससे कि आप इस college में जा सको और अपने 100% placement secure कर सको, तो इसके साथ वीडियो को end करते है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आगे जब जो सा और CSEB की काउंसलिंग होगी, उसमें हम आपको पूरे detail में बताएंगे, कैसे आपको form भनना है से लेके, कैसे college चूस करना है, तो इसके साथ वीड पूश लेना, वीडियो को लाइक करें,